हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। आज होगी Dumri upchunav की मतगणना। पचम्बा बाजार समिति बना मतगणना केंद्र। 24 राउंड में 6 उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला 5 सितंबर को हुए Dumri upchunav की मतगणना आज होगी। इसके लिए गिरिडीह के पचम्बा बाजार समिति परिसर को मतगणना केंद्र बनाया गया है। मतगणना 24 राउंड में की जाएगी। शुक्रवार को 6 उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला हो जाएगा। मतगणना और कृषि उत्पादन बाजार समिति परिसर की त्रिस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था की गई है। 5 सितंबर को यहाँ चौंसठ दशमलव चौरासी फीसदी वोटिंग हुई। मतगणना के बाद सभी 373 बूथों का ईवीएम वज्रगृह में जमा हो गया था। Dumri upchunav की मतगणना के संबंध में मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने बताया है कि सबसे पहले पोस्टल बैलेट की काउंटिंग की जाएगी। इसके बाद ईवीएम को वज्रगृह से लाया जाएगा। मतगणना शुरू होने के एक घंटे बाद से ही रुझान आने लगेगा। उन्होंने बताया है कि 24 राउंड में पूरी मतगणना होगी। प्रत्येक राउंड में 16 बूथों की काउंटिंग होगी। मतगणना हॉल में इसके लिए 16 टेबल बनाए गए हैं। जानकारी देते हुए उन्होंने बताया है कि मतगणना स्थल पर आवश्यक भीड़ को रोकने के लिए धारा 144 लागू रहेगी। शाम 4 बजे तक मतगणना पूरी होने की उम्मीद है। मतगणना में किसी तरह की दिक्कत ना हो, इसके लिए मतगणना केंद्र के भीतर 25 सहायक, 25 सुपरवाइजर और 25 माइक्रो ऑब्जर्वर की प्रतिनियुक्ति की गई है। मवेशी से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हुई रांची पटना वंदे भारत एक्सप्रेस, अगला हिस्सा क्षतिग्रस्त। रांची पटना वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन गुरुवार को दुर्घटना का शिकार हो गई। मवेशी से टकराने की वजह से ट्रेन का अगला हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया। हादसे की वजह से ट्रेन तय समय से डेढ़ घंटे की देरी से बरकाकाना जंक्शन पहुंची। मिली जानकारी के मुताबिक पटना से रांची आ रही वंदे भारत ट्रेन कुज्जू स्टेशन के पास दिन के तकरीबन सवा ग्यारह बजे पोल संख्या 123 ए के पास ट्रैक पार कर रहे मवेशी से टकरा गई। टक्कर के बाद ट्रेन वहीं खड़ी हो गई। इसके बाद ट्रेन बरकाकाना पहुंची, जहां जरूरी सुरक्षा जांच के बाद उसे आगे के लिए रवाना किया गया। गौरतलब है कि रांची पटना वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन 27 मई को शुरू हुआ था। पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रांची रेलवे स्टेशन से ट्रेन को हरी झंडी दिखाई थी। इस ट्रेन की मदद से रांची और पटना की दूरी महज छह घंटे की रह गई। दुमका के जामा में ट्रैक्टर के पलटने से ड्राइवर समेत 3 लोगों की मौत। जामा थाना क्षेत्र के ढोंडली पंचायत के बलमडी गांव के पास गुरुवार को खाली ट्रैक्टर असंतुलित होकर पलट गया, जिससे ड्राइवर समेत 3 लोगों की मौत दबने से हो गई। बताया जाता है कि एक गड्ढे के कारण ट्रैक्टर असंतुलित होकर पलटकर गड्ढे में गिर गया, जिससे तीनों की मौत मौके पर ही हो गई। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर जामा थाना की पुलिस पहुंची और क्रेन की मदद से ट्रैक्टर को हटाया और नीचे दबे तीनों मजदूरों के शव को बाहर निकाला जा सका। मृतक मजदूर की पहचान जामा थाना क्षेत्र के नयाडी गांव के विनोद बास्की, मैनेजर बास्की और मैनेजर का साला संजय सोरेन के रूप में हुई है। संजय सोरेन पालोजोरी थाना क्षेत्र के भुरकुंडी गांव का रहने वाला है। वह अपने बहनोई मैनेजर बास्की के नयाडी गांव स्थित घर पर रहकर मजदूरी करता था। तीनों मजदूर जो है कि उम्र लगभग 20 वर्ष बताई जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार दुर्घटनाग्रस्त ट्रैक्टर जरमुंडी थाना क्षेत्र के रायपार गांव के निवासी यादव की है। थाना प्रभारी उत्तम कुमार पासवान ने बताया है कि तीनों शव को पोस्टमार्टम कराने के लिए सुरक्षित रखा गया है। साथ ही ट्रैक्टर को भी जब्त कर लिया गया है। शुक्रवार को शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया जाएगा। चक्रधरपुर बीडीओ के खिलाफ थाना में मामला दर्ज, महिला कर्मी ने अभद्र व्यवहार का लगाया आरोप। पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर प्रखंड विकास पदाधिकारी संजय कुमार सिन्हा के खिलाफ चक्रधरपुर महिला थाना में मामला दर्ज हुआ है। बीडीओ पर एक महिला कर्मी ने मानसिक रूप से प्रताड़ना और अभद्र व्यवहार करने का आरोप लगाकर चक्रधरपुर महिला थाना में लिखित शिकायत दर्ज कराई है। इस घटना के बाद से पूरे जिले में हड़कंप मचा हुआ है। जानकारी के अनुसार महिला कर्मी इसकी शिकायत पोड़ाहाट अनुमंडल पदाधिकारी रीना हांसदा से की थी। इसके बाद मामले की जांच पड़ताल करने के बाद बुधवार को महिला ने लिखित शिकायत चक्रधरपुर थाना में दिया था। उसने अपनी शिकायत में कहा है कि चक्रधरपुर बीडीओ हमेशा अभद्र व्यवहार करते हैं, साथ ही मानसिक रूप से शोषण किए जाने व कार्यालय कक्ष में बुलाकर गंदी गंदी गालियां देने का आरोप लगाया है। झारखंड के कई इलाकों में आज भी होगी बारिश। झारखंड में पिछले 24 घंटे के दौरान कई स्थानों पर बारिश हुई है। यहां मानसून सक्रिय है और अगले 24 घंटे के दौरान भी कई इलाकों में बारिश होने का अनुमान व्यक्त किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले दिनों बंगाल की खाड़ी में बना निम्न दबाव का क्षेत्र अब छत्तीसगढ़ से होकर गुजर रहा है और इसके प्रभाव से झारखंड में बारिश हो रही है। अगले चौबीस घंटे के दौरान यह कमजोर हो जाएगा। यह शनिवार से बादल हल्के हो सकते हैं। अगले 24 घंटे के दौरान यह कमजोर हो जाएगा। यहाँ शनिवार से बादल हल्के हो सकते हैं। झारखंड में पिछले 24 घंटे के दौरान हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हुई है। झारखंड के आसपास बने सिस्टम और खासकर ओडिशा और छत्तीसगढ़ से गुजर रहे निम्न दबाव क्षेत्र के कारण यहाँ बारिश हो रही है। अगले 24 घंटे के दौरान भी बारिश होने का अनुमान है। इसके बाद मानसून कमजोर हो जाएगा। दुमका के काठीकुंड में यात्री बस की चपेट में आने से पाकुड़ के दो युवक की मौत। दुमका जिले के काठीकुंड थाना क्षेत्र स्थित रानी पहाड़ी गांव के पास बस की चपेट में आने से दो युवक की मौत हो गई। घटना आमगाछी कल्याणपुर पथ पर रानी पहाड़ी गांव के पास शाम को हुई। दरअसल दुमका से रिया रोजी बस पैसेंजर लेकर प्रखंड के फुल झिंझरी गांव तक जा रही थी। इसी क्रम में रानी पहाड़ी गांव के पास बाइक सवार दो युवक बस की चपेट में आ गए और घटनास्थल पर ही दोनों की मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक सूचना मिलते ही एसआई अमन राज दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। एसआई ने बताया कि दोनों युवक पाकुड़ जिले के सलगाड़ी के रहने वाले थे। गिरिडीह के उसरी नदी में डूबने से दो बच्चों की हुई मौत। सड़क हादसे में सरकारी अमीन की गई जान। गिरिडीह के पचम्बा थाना इलाके के बनखंजो नदी घाट में डूबने से दो बच्चों की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार गांव के पांच बच्चे उसरी नदी में नहाने गए हुए थे। इसी क्रम में ही तबस्सुम और तस्लीमा का पांव फिसला और दोनों बनखंजों के नदी में डूबने लगे। इसकी जानकारी मिलने पर परिजन भी नदी पहुंचे और दोनों को किसी तरह बाहर निकाला और सदर अस्पताल ले गए, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया। इधर धनवार थाना इलाके के घोड़थंभा में बोलेरो और बाइक की टक्कर में एक युवक दीपक साहू की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार मृतक जमुआ के मिर्जागंज का रहने वाला था और गिरिडीह के जिला भू अर्जन कार्यालय में सरकारी अमीन के पद पर कार्यरत था। गुरुवार को मृतक कोडरमा के जयनगर किसी पूजा समारोह में शामिल होने अपने एक साथी के साथ बाइक से जा रहा था। इसी दौरान बोलेरो से टक्कर हो गई, जिसमें दीपक और उसका साथी घायल हो गया। फिलहाल मृतक के साथी को इलाज के लिए धनबाद के असरफी हॉस्पिटल भेजा गया है। भारत जोड़ो यात्रा के एक वर्ष पूरे होने पर कांग्रेस ने निकाली पदयात्रा, प्रदेश प्रभारी हुए शामिल। कांग्रेस नेता राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा के एक साल पूरा होने के अवसर पर पूरे देश में गुरुवार को पदयात्रा निकाली गई। रांची में यह यात्रा शहीद चौक से भगवान बिरसा मुंडा के समाधि स्थल कोकर तक निकाली गई। इस पद यात्रा में कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे, पूर्व केंद्रीय मंत्री सह वरिष्ठ नेता सुबोध कांत सहाय, प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर सहित भारी संख्या में कांग्रेस के कार्यकर्ता शामिल हुए। इस मौके पर पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय ने कहा कि यह पद यात्रा राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा के वर्षगांठ के रूप में तो निकाली ही जा रही है, लेकिन यह आज के लिए जरूरत भी हो गई है, क्योंकि भाजपा हिंदू मुस्लिम तो करती ही है, लेकिन अब इंडिया और भारत को अलग अलग कर देश को बांटने का प्रयास कर रही है। मोदी जी देश को तोड़ने का काम करते हैं और राहुल गांधी देश को जोड़ने का काम करते हैं, इसलिए यह पदयात्रा आज बेहद ही प्रासंगिक है। झारखंड के गिरिडीह में प्रतिबंधित मांस को लेकर दो पक्षों में तनाव, पुलिस तैनात। झारखंड के गिरिडीह में प्रतिबंधित पशुवध की वजह से सांप्रदायिक तनाव जैसी स्थिति पैदा हो गई। गनीमत रही कि समय रहते वरीय पुलिस पदाधिकारी दल बल के साथ वहां पहुंचे और हालत बेकाबू होने से बचा लिया। घटना गिरिडीह के डुमरी थाना क्षेत्र अंतर्गत बरगी गांव की है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक बरगी गांव निवासी अजय जायसवाल की गाय ने बछड़ा दिया। आरोप है कि समुदाय विशेष के कुछ लोग बछड़े को खोल कर ले गए और उसे काटकर गाँव में कुछ लोगों में बांट दिया। बताया जाता है कि जब अजय जायसवाल को इस बात की जानकारी मिली तो उसने अन्य ग्रामीणों को बताया। इसके बाद दो समुदाय आमने सामने आ गए। मामले में अजय जायसवाल ने डुमरी थाने में केस दर्ज कराया। आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। सूचना पर गांव पहुंचे एसडीओ सुमित प्रसाद ने दोनों समुदायों के लोगों से बातचीत की और उन्हें शांति बनाए रखने की अपील की है। वरीय पुलिस पदाधिकारियों ने लोगों से अफवाहों पर ध्यान न देने की अपील की है। उन्होंने कार्रवाई का भी आश्वासन दिया है। पैंतीस हजार नौकरी के वादा, पच्चीस हजार पर लगी रोक, रोजगार पर बाबूलाल का सीएम पर तंज। झारखंड बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने रोजगार के मुद्दे पर फिर राज्य सरकार को घेरा है। सहायक आचार्य के छब्बीस हजार एक पदों पर होने वाली नियुक्ति प्रक्रिया पर हाईकोर्ट द्वारा लगाई रोक का उल्लेख करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि युवाओं को रोजगार देने की हेमंत सरकार की ना तो नीति है और न ही नीयत है। उन्होंने आरोप लगाया है कि शुरू से ही गलत नियम और नीति बनाकर युवाओं को कोर्ट कचहरी में लटकाया जा रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री ने मौजूदा सरकार पर युवाओं को ठगने का भी आरोप लगाया है। बाबूलाल मरांडी ने मंगलवार को साहिबगंज के पतना में हुई मुख्यमंत्री की जनसभा का उल्लेख करते हुए कहा है कि सीएम ने पैंतीस हजार नई नियुक्तियों का ऐलान किया और शुरुआती रुझान में पुरानी छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति पर रोक लगा दी गई। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि ऐसा हुआ क्योंकि नियम गलत है। बता दें कि हाईकोर्ट ने शिक्षक नियुक्ति में पारा शिक्षकों को पचास फ़ीसदी आरक्षण के विरोध में दायर याचिका पर यह फैसला सुना है। राज्य भर के बीआरपी, सीआरपी ने याचिका दायर कर उन्हें भी पचास फ़ीसदी आरक्षण देने की मांग की थी। रांची के सिकिदिरी इलाके में सड़क हादसा, दो वाहनों की टक्कर में पाँच लोग घायल, एक की हालत गंभीर। रांची ज़िले के सिकिदिरी थाना क्षेत्र के हुंडरूफोल के समीप दो वाहनों में टक्कर हो गई। इसके बाद अनियंत्रित होकर गाड़ी पलट गई। इस हादसे में पाँच लोग घायल हो गए। स्थानीय लोग सूचना मिलने पर तत्काल घटनास्थल पर पहुँचे और घायलों को इलाज के लिए रिम्स भेजा। घायलों में शीतल कुमारी पंद्रह वर्षीय, सुक्री देवी तीस वर्षीय, लखीमनी देवी बयालीस वर्षीय, दुही देवी चालीस वर्षीय एवं जो है नेपाल बेदिया चालीस वर्षीय शामिल हैं। इनमें शीतल कुमारी की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। सिकिदिरी पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर दोनों गाड़ियों को अपने कब्जे में ले लिया है और मामले की छानबीन कर रही है। रांची ज़िले के सिकिदिरी थाना क्षेत्र में सिकिदिरी हुंडरू फोल सड़क के हुंडरू फोल के समीप बोलेरो और कमांडर जीप में टक्कर हो गई। इनमें कमांडर जीप में सवार पाँच लोग घायल हो गए। घटना गुरुवार की सुबह दस बजे की है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में लगी आग, करोड़ों का माल जलकर राख, पूरी बिल्डिंग में फैल गई थी आग, गोदाम में रखे कई इलेक्ट्रॉनिक्स सामान बर्बाद। हजारीबाग ज़िले के बरही धनबाद रोड में संचालित भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के संचालक ईश्वर गुप्ता के घर गुरुवार को भीषण आग लग गई, जिसमें करोड़ों रुपए का रखा इलेक्ट्रॉनिक्स सामान जलकर राख हो गया और कुछ को बचा गया। हालाँकि आग लगने का कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है। गुरुवार दोपहर लगभग एक बजे घर में बना गोदाम में अचानक आग लग गया। वहीं इस बात की जानकारी आसपास के ग्रामीणों ने दमकल विभाग की टीम को दी गई, जिसके बाद दमकल विभाग की टीम मौके पर पहुँची, जिसकी मदद से सैकड़ों की संख्या में ग्रामीणों ने आग पर काबू पाने के लिए घंटों मशक्कत किया, लेकिन आग पर काबू नहीं पाया जा सका और देखते ही देखते आग पूरा मकान में फैल गया। आग बुझाने में पानी की कमी ना हो, इसके लिए कोबरा 203 ने भी अपना वाटर टैंकर भेज दिया। आग लगने की सूचना पाकर बरही थाना प्रभारी रोहित सिंह एवं कोबरा 203 के कुछ अधिकारी भी घटनास्थल पर पहुँचे, लेकिन तब तक गोदाम में रखे पंखा, cooler, air condition, battery, iron, LED TV, washing machine एवं फ्रिज सहित कई अन्य इलेक्ट्रॉनिक सामान जलकर राख हो गया। चाईबासा के गोवा में शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, विकास मेले में भी लेंगे भाग। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज नोआ मुंडी के गोवा स्थित गोवा फुटबॉल मैदान में शहीदों की स्मृति में आयोजित श्रद्धांजलि सभा सह विकास परियोजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन एवं परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम में भाग लेंगे। सीएम के आगमन को लेकर गुरुवार को प्रमंडलीय आयुक्त मनोज कुमार और पुलिस उप महानिरीक्षक अजय लिंडा के साथ उपायुक्त अनन्य मित्तल एवं पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कार्यक्रम स्थल का दौरा कर वहाँ चल रही तैयारी का जायजा लिया। पदाधिकारियों ने हेलीपैड, पार्किंग स्थल, आवागमन व्यवस्था के अतिरिक्त सुरक्षा व्यवस्था से संबंधित विभिन्न बिंदुओं पर प्रतिनियुक्त दंडाधिकारियों एवं जो है पुलिस पदाधिकारियों का ब्रीफिंग भी किया।
रांची के गोंदा इलाके में आपसी विवाद में दोस्त ने दोस्त को कमर के नीचे मारी गोली, घायल। राजधानी रांची के गोंदा इलाके में आपसी विवाद में दोस्त ने दोस्त को गोली मारकर घायल कर दिया। घायल युवक का नाम अमन कुमार है और वह सुखदेव नगर इलाके का रहने वाला है। यह मामला बुधवार देर रात की है, जहां पर अमन कुमार को दोस्त विकास के घर से बुलाया और गांधीनगर इलाके में गोली मार दी। विकास ने अमन कुमार को दो गोली मारी थी। बताया जा रहा है कि अमन कुमार ने विकास कुमार को किसी युवक के साथ झगड़ा करने से मना किया था, जिसके बाद विकास ने देर रात घर से बुलाया और उसे कमर के नीचे दो गोली मार दी। इस मामले को लेकर गोंदा थाने में एफआईआर दर्ज की गई है। गोंदा थाना प्रभारी रवि कुमार ने बताया कि पुलिस आरोपी के खिलाफ लगातार छापेमारी कर रही है। प्राथमिक जानकारी मिली है कि आपसी विवाद में इस घटना को अंजाम दिया गया है। पुलिस जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर लेगी। माओवादी कमांडर समेत कई नक्सलियों पर प्राथमिकी दर्ज, ए के फोर्टी सेवन की गोली, आईडी समेत कई सामग्री बरामद। पलामू के मनातू थाना क्षेत्र के कुंडिलपुर गांव में मंगलवार को बरामद विस्फोटक एवं नक्सली सामग्री मामले में पुलिस ने माओवादी कमांडर मनोहर गंझू, ननकुरिया, अशोक परहिया समेत पांच नामजद व एक दर्जन अज्ञात के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। मनातू थाना प्रभारी कमलेश कुमार के बयान पर सभी के खिलाफ सत्रह सीएल एक्ट, विस्फोटक व आर्म्स एक्ट की धारा लगाई गई है। मंगलवार की शाम सीआरपीएफ व पुलिस के संयुक्त अभियान में ए के फोर्टी सेवन की गोली, आईडी, डेटोनेटर समेत पचास अलग अलग तरह की सामग्री बरामद की गई थी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मनोहर गंझू के दस्ते ने हथियार व विस्फोटक को छुपाया था। पुलिस अधिकारियों को आशंका है कि माओवादी इलाके में अभियान चलाना चाह रहे थे। मौके से एक डायरी भी बरामद की गई है, जिसमें संगठन के बारे में कई तरह की जानकारी दी गई है। आपत्तिजनक स्थिति में पकड़ाए प्रेमी युगल, पचास हजार लगा जुर्माना, बाल मुंडवाकर गांव में घुमाया, नौ को जेल। साहिबगंज जिले के बरहेट थाना क्षेत्र में आपत्तिजनक स्थिति में पकड़े गए पहाड़िया युवक युवती पर पंचायत ने पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया। नहीं देने पर दोनों प्रेमी युगल को बाल मुंडवाकर व चप्पल जूते की माला पहनाकर पूरे गांव में घुमाने का मामला प्रकाश में आया है। पुलिस ने सूचना मिलने के बाद इन्हें अपने कब्जे में लिया और थाने ले आई। इसके बाद अधिकारी गांव पहुंचे और पूरे मामले की जानकारी ली। इसके बाद पुलिस ने नौ आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बरहेट थाना प्रभारी गौरव कुमार ने बताया है कि इस मामले में युवती के आवेदन पर दो प्राथमिकी दर्ज की गई है। पहले मामले में कांड संख्या एक सौ बारह तेईस के तहत युवती के साथ दुष्कर्म करने के आरोप में जोहन मालतो बत्तीस वर्षीय के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। वही कांड संख्या एक सौ तेरह तेईस के तहत युवती के साथ दुर्व्यवहार करने के मामले में राम पहाड़िया, डुमरी भीमा पहाड़िया, गुइया भीमा पहाड़िया, रामा भीमा पहाड़िया, बबिया पहाड़िया, गुइया पहाड़िया, मरकुस पहाड़िया, बदरूम पहाड़िया के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर सभी नौ आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार की सुबह रांगा थाना पुलिस को सूचना मिली थी कि दर्जनों पहाड़िया ग्रामीण ढोल नगाड़ा बजाते हुए एक जो है पहाड़िया युवक युवती को रस्सी से बांधकर व चप्पल जूते की माला पहनाकर व बाल मुंडवाकर जो है बरहरवा बरहेट मुख्य मार्ग पर घुमा रहे हैं। इसके बाद रांगा थाना प्रभारी अमन कुमार सिंह, एसआई उमेश कुमार महतो, एएसआई विजय कुमार द्विवेदी शादलबल मौके पर पहुंचे और दोनों पहाड़िया युवक युवती को ग्रामीणों के कब्जे में लेकर रांगा थाना लाया गया, जिसके बाद पूरे मामले की जांच की गई और इन लोगों को गिरफ्तार किया गया। बस की स्टीयरिंग हुई फेल, टला बड़ा हादसा, पेड़ ने बचाई कई जान, खाई में गिरने से बची छत्तीसगढ़ से जपला जा रही यात्री बस। पलामू में बस की स्टीयरिंग फेल हुई, बस में एक दर्जन से अधिक यात्री सवार थे। बस बेकाबू होकर खाई की तरफ बढ़ी, लेकिन एक पेड़ की वजह से बस खाई में गिरने से बच गई और बड़ा हादसा टल गया। बस को खींचकर निकालने आई हाइड्रा भी दुर्घटनाग्रस्त हो गई, फिर दूसरी हाइड्रा ने बस को खींचकर बाहर निकाला। घटना पलामू के मोहम्मदगंज इलाके की है। गुरुवार को कादल कुर्मी गांव के समीप घटना घटी है। बदन नामक यात्री बस गाइड बांध से उतर रही थी। इसी दौरान बस की स्टीयरिंग फेल हो गई और बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस दौरान जो है बस में सवार पांच यात्रियों को हल्की चोट आई है। साहिबगंज के उधवा में सड़क दुर्घटना में घायल दो नाबालिग के इलाज के दौरान हुई मौत। साहिबगंज जिले के राजमहल उधवा मुख्य पथ पर उधवा पुल के समीप सड़क दुर्घटना में दो नाबालिग गंभीर रूप से घायल हो गए। इन घायलों में राजमहल थाना क्षेत्र के समसपुर खरदिग्घी निवासी चांद शेख पंद्रह वर्षीय एवं जो है महाजन टोला निवासी तौफीक शेख सोलह वर्षीय को अनुमंडलीय अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद रेफर कर दिया गया था। चांद एवं तौफीक की इलाज के दौरान मौत हो गई। पुलिस ने दोनों शवों का पोस्टमार्टम कर परिजनों को सौंप दिया। दोनों दोस्त की मौत के बाद दोनों परिवारों के लोगों में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। जानकारी के अनुसार दोनों ही घायलों को सिर में गंभीर चोट लगी थी। जिला परिषद सदस्य जो है अब्दुल बारिक शेख मृतक के घर जाकर परिजनों को ढाढ़स बांधा। झारखंड के इस गांव से रोज बिहार भेजी जा रही दो लाख लीटर शराब, ऐसे हुआ खुलासा। झारखंड के भगर गांव से रोजाना दो लाख लीटर अवैध शराब बिहार भेजी जा रही थी। गुरुवार को हजारीबाग एसपी मनोज रतन चौथे के निर्देश पर पुलिस ने भगर पंचायत के भगर भंडार और परसातरी गांव में बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने आधा दर्जन गांव में मौजूद अवैध शराब की 35 भट्टियों को ध्वस्त किया। डेढ़ लाख किलो से ज्यादा जावा और हजारों लीटर शराब को जब्त कर नष्ट कर दिया। शराब बनाने में इस्तेमाल हो रहे 700 से ज्यादा प्लास्टिक ड्राम और कटी लकड़ियां भी जब्त की है। पुलिस, उत्पाद एवं वन विभाग और बिहार के उत्पाद विभाग की संयुक्त टीम ने अवैध शराब के कारोबार के खिलाफ इस कार्रवाई को अंजाम दिया। बिहार से आई टीम ने ड्रोन के जरिए निगाहबानी कर अवैध शराब की भट्टियों को खोजा। पुलिस यह देखकर हैरान रह गई कि हजारों लीटर शराब जमीन के भीतर व्यवस्थित ढंग से छिपाकर रखी गई थी। उन्हें सीमेंटेड ढक्कन और पत्तों से ढका गया था। कार्रवाई के दौरान किसी की गिरफ्तारी की सूचना नहीं है। पुलिस का कहना है कि भगर में पिकेट जो है बनेगा ताकि अवैध शराब के कारोबार पर लगाम लगाई जा सके।
गुमला के पोकला रेलवे स्टेशन में अब रुकेगी तपस्विनी एक्सप्रेस, सांसद व विधायक ने दिखाई हरी झंडी। गुमला जिले के कामडारा प्रखंड स्थित पोकला रेलवे स्टेशन में गुरुवार को तपस्विनी एक्सप्रेस ट्रेन को सांसद सुदर्शन भगत, विधायक जिज्ञा सुशारन होरो, पूर्व स्पीकर डॉक्टर दिनेश उरांव, जीप अध्यक्ष किरण माला बाड़ा, रेल रोको संघर्ष समिति के संयोजक रोशन बरवा ने संयुक्त रूप से हरी झंडी दिखाकर पुरी के लिए रवाना किया। मालूम हो कि जो है रोजाना अप व डाउन में तपस्विनी एक्सप्रेस ट्रेन का पोकला रेलवे स्टेशन में दोबारा ठहराव शुरू हो गया है। सांसद सुदर्शन भगत व विधायक जिज्ञा सुशारन होरो ने तपस्विनी एक्सप्रेस ट्रेन को पोकला रेलवे स्टेशन में हरी झंडी दिखाने के बाद कहा है कि तपस्विनी एक्सप्रेस ट्रेन की ठहराव को लेकर कामडारा, बसिया समेत आसपास के प्रखंड के ग्रामीणों द्वारा मांग की जा रही थी, जो आज सपना पूरा होते देखा गया है। अश्लील वीडियो की ऑनलाइन सौदेबाजी, तफ्तीश में जुटी सीआईडी की साइबर क्राइम ब्रांच। झारखंड की राजधानी रांची सहित कई अन्य शहरों में बड़े पैमाने पर ऑनलाइन तरीके से लोगों को चाइल्ड पोर्नोग्राफी जैसे एडल्ट कंटेंट भेजे जा रहे हैं। सीआईडी के साइबर क्राइम ब्रांच में इस संबंध एक एफआईआर दर्ज की गई है। रांची के बाल अधिकार कार्यकर्ता बैजनाथ कुमार के बयान पर दर्ज एफआईआर की जांच साइबर क्राइम ब्रांच के द्वारा की जा रही है। रांची सहित कई शहरों में ऑनलाइन पेमेंट कर बच्चों के अश्लील वीडियो को न सिर्फ देखा जा रहा है, बल्कि इसे दूसरे ग्रुप में भी धड़ल्ले से शेयर किया जा रहा है। टेलीग्राम मोबाइल ऐप के जरिए कई ग्रुप्स बनाकर चाइल्ड पोर्नोग्राफी परोसे जाने का मामला बीते सप्ताह सामने आया था। रांची के बाल अधिकार कार्यकर्ता बैजनाथ कुमार ने खुद पूरे मामले में स्टिंग कर इसका खुलासा किया। इसके बाद इस मामले की जानकारी सीआईडी डीजी और सीआईडी के साइबर क्राइम ब्रांच को दी। चाईबासा में कांग्रेस ने निकाली पदयात्रा। सांसद गीता कोड़ा ने कहा, बापू के देश में नफरत और हिंसा का कोई स्थान नहीं। भारत जोड़ो यात्रा के पहले वर्षगांठ पर गुरुवार को पश्चिमी सिंहभूम जिला मुख्यालय कांग्रेस भवन चाईबासा में शहीद पार्क, रुंगटा चौक, कोर्ट परिसर होते हुए घंटाघर से पोस्ट ऑफिस चौक होते हुए वापस कांग्रेस भवन में भारत जोड़ो पदयात्रा का जो है आयोजित किया गया। इसके पूर्व कांग्रेस जिला अध्यक्ष चंद्रशेखर दास की अध्यक्षता में आयोजित भारत जोड़ो यात्रा के पहले वर्षगांठ पर गुरुवार को कांग्रेस भवन चाईबासा में भारत यात्री का अभिनंदन समारोह में साल ओढ़कर सम्मानित किया गया। इस कार्यक्रम में संबोधित करते हुए सांसद गीता कोड़ा ने कहा कि वर्तमान केंद्र में काबिज भाजपा सरकार नए हथकंडे अपनाकर मूलभूत जो है जनहित समस्याओं को अनसुना कर रही है। बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार पर विराम लगाने में पूरी तरह से विफल रही है।